हेलो, welcome back. इस मशीन को interlock Machine या overlock Machine दोनों बोलते हैं। इसको तीन धागे लगते हैं सिलाई के लिए। तीन धागे इसके ज़रूरी ही होते हैं, तीनों लगेंगे ही इसको। तो ये इसको interlock Machine भी बोला जाता है, overlock Machine भी बोला जाता है। तो ये काम आती है जैसे कपड़ों के अंदर के जो मार्जिन होता है, कपड़ों के धागे निकलते हैं ना, उसको ये सिलाई करता है, लॉक कर देता है कपड़े के फैब्रिक के धागे जो निकलते हैं ड्रेस सिलने के बाद। कोई भी आप उस कमीज़ कुछ भी सिल रहे हैं तो उसके बाद इसको करना होता है फिनिशिंग के लिए। तो ये ऐसी छोटी सी होती है, मैंने इसको मोटर लगा रखी है, इलेक्ट्रिक मोटर लगा रखी है। ये इसका फुट होता है, यहाँ से सिलाई होती है। यहाँ पे तीन धागे आप देख रहे हैं पीछे। तो मैं आपको अभी करके दिखाती हूँ। ये पैर से भी चलाई जा सकती है, मैंने इसको मशीन लगाई हुई है, इलेक्ट्रिक मशीन। तो ये देखिए, ये जो कपड़ा होता है ना, ये ड्रेस सिला हुआ है, तो इसकी मैं अंदर ये जो धागे निकलते हैं यहाँ से, जो अंदर कपड़ा एक्स्ट्रा छोड़ा होता है ना, उसके धागे निकलते हैं, तो ये उसको लॉक करता है। तो इसको तीन धागे इसके यूज़ में आते हैं। इस तरह से फुट के नीचे इसको रख के धीरे से ऐसे घुमाते हुए इस तरह से इसको ले जाना है। ये जो फुट होता है ना, इसके साथ में इसके साथ ब्लेड भी लगा होता है। आप देख रहे होंगे जो मेरे हाथ में कपड़ा है वो कितना बड़ा है, लेकिन पीछे जो कपड़ा जा रहा है वो काट होके और सिलाई होके जा रहा है। तो इसके साथ ब्लेड लगा होता है, वह खुद ही फिनिशिंग से उसको कपड़े को काटता है और साथ में सिलाई होती जाती है। इसकी सिलाई बहुत सिंपल है, बस इसके धागे डालना थोड़े मुश्किल होते हैं। उनके लिए मैंने स्पेशल वीडियो बनाए हुए हैं, दो वीडियो बनाए हुए हैं मैंने इसके। एक तो धागा डालने का वीडियो बनाया हुआ है, दूसरा इसकी रिपेयरिंग और जो सर्विसिंग ऑयलिंग वगैरह करनी है वो कैसे करनी है उसके लिए भी वीडियो अपलोड किया हुआ है। आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो इस तरह से देखो मैंने ये साइड पे सिलाई लगाई है, देखो कितनी अच्छी सिलाई आती है, कितना अच्छा लग रहा है कमीज़ अंदर से फिनिशिंग से। तो अब ये बाजू को भी ये जो कपड़ा बचा हुआ है, जितना आपको चाहिए अंदर फैब्रिक मार्जिन के लिए उतना रख के बाकी का उसी हिसाब से इसका जो फुट के अंदर इसको सिलेक्ट करना होता है, बस उतना उतना आप देख सकते हैं सिलाई कहाँ पे है और मैंने कितना मार्जिन अंदर छोड़ा है। एक्स्ट्रा कपड़ा जो है वो मशीन खुद ही कट कर रही है। तो ध्यान रखना है नीचे से कपड़ा कोई और एक्स्ट्रा कपड़ा ना इसके नीचे आ जाए, नहीं तो ये काट देगी।
तो इस तरह से इसके जो जॉइंट्स है काट कर देने हैं। मैंने आपने देखा ना, मैंने एक एक सिलाई लगा के निकाला नहीं है, साथ में एक सिलाई जैसे वो एंड हुई दूसरा वहाँ से ही शुरू कर दी। इससे क्या होता है कि धागे जो है उन वो बच जाते हैं, क्योंकि इसके धागे थोड़े महंगे आते हैं। और इस तरह से ये थोड़ा सा इसका जो है सेफ्टी भी हो जाती है, क्योंकि बार बार इसको स्टार्टिंग से सिलाई लगाने से इसके जो सुइयों में से या जहाँ से इसका प्रोसेस होता है धागे डालने का, वो वहाँ से निकल सकते हैं। तो आसान तरीका यही है कि जहाँ सिलाई ख़त्म हुई वहीं से दूसरी सिलाई शुरू कर दो और बाकी का जो इस तरह से काट दो जो जॉइंट होता है। तो बहुत सिंपल है, बस धागा इसमें डालने थोड़े सा इसका प्रोसेस लंबा होता है, लेकिन मुश्किल नहीं है। आप वीडियो देख सकते हैं, मेरा मैंने वीडियो बनाया हुआ है, अपलोड किया हुआ है, आप देख सकते हैं मेरे चैनल में जाके। तो इस तरह से इसकी सिलाई लग गई है, मैं अभी आपको दिखाती हूँ खोल के। तो ये जो एक्स्ट्रा धागे हैं इनको काट देना है। ये जो देखो कपड़ा जो उसने काट के नीचे फेंका है, एक्स्ट्रा था जो, ये देखो कितनी अच्छे से ऐसा लग रहा है ना जैसे डिज़ाइन होता है। तो बिल्कुल सफाई से ये चल रही थी मशीन। ये हो गया है। देखो ये मैंने आर्म होल पे की है इंटरलॉक, और बाजू के कपड़े को की है यहाँ पे शोल्डर पे ये वाला, और नीचे जो साइड फिटिंग वाली लाइन पे की है, आगे पीछे से बहुत अच्छे से हुआ है। ये फिटिंग वाली लाइन पे भी हो गया है। तो बाजू पे ये जो सीधी बाजू है, और भी जहाँ आपने जॉइंट वगैरह डाले हों कमीज में, वहाँ पे आपको लगता है कि धागे निकलने वाले हैं तो आप कर सकते हैं। तो इसका ये कंप्लीट हो गया। ये जो कुर्ती है ना, इसका भी मैंने सिलाई की और कटिंग की वीडियो, कंप्लीट वीडियो अपलोड की हुई है। आप मेरे चैनल में जाके इसकी कटिंग एंड स्टिचिंग देख सकते हैं, वो वीडियोस कंप्लीट इसकी स्टिचिंग की वीडियो भी मैंने डाली हुई है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लेना। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.